नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। आज की ये वीडियो है एक अपडेशन है Germany के बारे में। अगर आप Germany की अपनी visa फ़ाइल सबमिशन के लिए जा रहे हैं आइदर VFS या German Embassy के अंदर, तो आप लोगों के लिए ये this is very very important video, क्योंकि अभी मेरे कुछ बच्चे सबमिशंस के लिए गए थे, उनको काफ़ी प्रॉब्लम आई, वहाँ फेस करनी पड़ी। तो अभी जर्मन का VFS अगर आपने अपना कोई बैचलर की फ़ाइल सबमिशन करने के लिए गए हैं, गलती से अपॉइंटमेंट मिल गई है, या अपनी मास्टर के लिए जा रहे हैं, मास्टर की तो अपॉइंटमेंट मिल रही है, तो आज की डेट में VFS आपसे फ़िज़िकल प्रेजेंस लेटर की रिक्वायरमेंट कर रही है कि आपको अपनी यूनिवर्सिटी से लेटर दिलवाना पड़ेगा कि आपकी वहाँ पर फ़िज़िकल क्लासेस चलेगी जर्मन के अंदर, वो लेटर साथ में लगेगा, तब VFS आपकी फ़ाइल एक्सेप्ट करेगी। This is very very important है ताकि आप लोग इस चीज़ से सफ़र ना हो, क्योंकि जब हमारा कोई भी स्टूडेंट सफ़र होता है इस टाइप की चीज़ से, तो हमारा दिल करता है कि हम इमीडिएटली उसका सोल्यूशन हर एक प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट्स को या अपने व्यूवर्स तक लेकर आएँ, ताकि कल वो भी इस टाइप की प्रॉब्लम जाकर वहाँ फेस ना करें, क्योंकि जर्मन वाले बच्चे ऑलरेडी ही काफ़ी सफ़र हो रहे हैं ड्यू टू visa appointment के कारण। तो इवन बहुत सारे बच्चों की visa अपॉइंटमेंट नहीं मिल पा रही बैचलर वाले स्टूडेंट्स के लिए, उनके लिए सोल्यूशन यही है कि आप अपना रिफ़ंड ले लें, क्योंकि 90 से 95% स्टूडेंट्स वो हैं जिन्होंने वहाँ के प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में अपने एडमिशन डाले हुए हैं, बेचारे स्टक हैं, एक एक दो दो साल हो चुका है ना वहाँ से रिफ़ंड आ रहा है, जहाँ कुछ लैंग्वेज स्कूलों में फंसे हुए हैं, जहाँ जिन बच्चों ने वहाँ पे लैंग्वेज पढ़ने के लिए जाना था। अगर आपने जर्मन में जाना ही है तो मैं फिर रिपीट कर दूं, वहाँ की फ्री यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लें, उसमें क्या बेनिफिट है, एक तो फीस नहीं जाएगी। अगर आपने ऑनलाइन क्लासेस लगानी भी है तो वो यहीं पे इंडिया में भी लग जाए, फ्री में पढ़ेंगे इंडिया में भी, जहाँ फिजिकल जाकर भी कोई नुकसान तो नहीं होगा। तो जो बच्चे वहाँ पर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में जा रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि they will avoid it till the situation come, मतलब नॉर्मल ना आ जाएं। जर्मन वाले बच्चों के लिए ये स्पेशल एंड स्पेशल इंस्ट्रक्शन है। जर्मन के अंदर जिन्होंने अपने एडमिशन वहाँ की प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई किए थे, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में बैचलर प्रोग्राम्स के लिए, वो तो मैं उनको हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूँ कि they will change their destination, वो अनदर कंट्रीज़ में अपने एडमिशन डालें, क्योंकि इन्होंने आपको कुछ नहीं देना है। अगर उन बच्चों में से जिन बच्चों की प्रोफाइल अच्छी है, अच्छी प्रोफाइल क्या है कि अभी मैंने जर्मन की 2-3 वीडियोस लगातार डाली थी कि अगर आपकी इस टाइप की प्रोफाइल है तो आपका जर्मन में बैचलर डिग्री में फ्री में एडमिशन आ सकता है, तो आप ऑनलाइन क्लासेस घर में बैठ के लगाएं, फ्री में स्टडी करें, जब खुलेंगी तो तब आप चले जाइए, अप्लाई कर जाइए। तो ये जर्मन की अपडेशन थी। तो इस टाइप की मैं अपडेशन रेगुलर अपने चैनल के ऊपर डालता रहता हूँ। तो अगर आप चाहते हैं जो भी मैं न्यू अपडेशंस अपने चैनल के ऊपर डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आए, तो आपको क्या करना पड़ेगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर साथ में लगे बेल आइकन को पुश करना पड़ेगा। तो अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.